केला के पेड़ से रेशा बनाने का काम कर रहा है। जो फ्यूचर का डिमांड है वो उसका ये स्टार्टिंग है। मैंने इंजीनियरिंग किया बैंगलोर से, फिर जयपुर से एमबीए किया, दुबई तंजानिया से ऑफ़र भी आए, पर वो छोड़ के अब मैं हम लोग यहाँ काम कर रहे हैं। केला एक ऐसा चीज़ है जिसमें कुछ वेस्ट नहीं होगा, फल, पत्ता, पेड़, हर कुछ काम आएगा। इसका डिमांड बहुत जगह है, जैसे कि आपको सैनिटरी पैड, कपड़ा, फ़ाइल एंड फोल्डर, हैंडीक्राफ्ट के आइटम है जो सजाने के काम आते हैं। बेसिकली इसको आप वेस्ट टू वेल्थ कह सकते हैं।
किन किन जगहों पे जाता है?
गुजरात, बंगाल, कर्नाटका, केरला, दिल्ली, यूपी, सभी सब जगह जा रहा है।
Lallantop Chunav Yatra powered by ITC Sunrise मसाले, स्वाद बिहार का।
लल्लन टॉप की चुनाव यात्रा इस वक्त Hajipur लोकसभा क्षेत्र में है और यहाँ पर हम लोग कई लोगों से बात कर रहे हैं तो, तो यहाँ केले की खेती बहुत ज़्यादा होती है। पर केले की खेती का मतलब फ़ायदा सिर्फ केले तक सीमित नहीं है। कुछ लड़के हैं यहाँ पर केले के पेड़ जो बेकार हो जाते हैं एक बार फल आ जाने के बाद, केला का एक घौत जब आ जाता है, घौत हम बुलाते हैं बिहार में उसको घौत कहते हैं। एक बार जब फल आ गया केले का तो उसके बाद पेड़ किसी काम के नहीं रह जाते हैं। पर कुछ लड़के हैं जो उसका फ़ायदा बना रहे हैं, उससे कुछ काम की चीज़ कर रहे हैं। क्या नाम है दोस्त तुम्हारा?
जगत कल्याण।
जगत कल्याण, बड़ा प्यारा नाम है दोस्त, जगत कल्याण।
जी।
अच्छा जगत, क्या है यहाँ पे, किस चीज़ का काम चल रहा है?
देखिए यहाँ बेसिकली केला से, केला के पेड़ से रेशा बनाने का काम कर रहा है। इसमें क्या होता है कि जैसे केला में एक ही बार फल आता है, उसके बाद वो केला किसी पेड़ किसी काम का नहीं रहता है। किसानों के लिए वो सरदर्द है क्योंकि उसको साफ़ करके फिर उनको उगाना पड़ता है। तो मैं उसी केले को पेड़ से ये रेशा बना रहा हूँ, वही केले के पेड़ से।
ये तुम इसकी बात कर रहे
जी, ये इसकी बात कर रहा हूँ। ये जो रेशा है उसी केले के पेड़ से बन रहा है। बेसिकली इसको आप वेस्ट टू वेल्थ कह सकते हैं कि वो वेस्ट है, हम उसका वेल्थ बना रहे हैं।
हो, वेल्थ तुम तो बना रहे हो, बहुत बिजनेस कैसा है, बहुत बड़ा बिजनेस है ये।
हाँ, बिजनेस तो बहुत इस बड़ा है क्योंकि फ्यूचर में आपको सिर्फ नेचुरल तरफ बढ़ना ही, सस्टेनेबिलिटी की तरफ बढ़ना, और ये सस्टेनेबल चीज़ है। तो आपको जो फ्यूचर का डिमांड है वो उसका ये स्टार्टिंग है।
अच्छा, इसमें क्या है इसका प्रोसेस, चलो तुमसे डिटेल में समझते हैं। जगत, तुम अकेले ये काम करते हो कि तुम्हारे साथ और कुछ लोग भी हैं?
मेरे साथ तीन पार्टनर है मेरे, एक सत्यम कुमार है, एक नीतीश कुमार है, वो हम तीनों मिल के ये करते हैं।
अच्छा अच्छा, तीनों दोस्त मिलके, दोस्त हो जिन्होंने बिजनेस
तीनों तीनों दोस्त हैं, तीनों ने एमबीए साथ में किया है, वहाँ से हम लोग की दोस्ती शुरू हुई और अब हम लोग यहाँ पे साथ में।
एमबीए कहाँ से किया?
जयपुर से।
अच्छा, जयपुर में पढ़ाई करके तुम Hajipur में आके बिजनेस कर रहे हो।
जी, प, मैंने इंजीनियरिंग किया बैंगलोर से, फिर जयपुर से एमबीए किया, फिर जॉब किया, दुबई तंजानिया से ऑफ़र भी आए, पर वो छोड़ के अब मैं हम लोग यहाँ काम कर रहे हैं।
तुम विदेश की नौकरी छोड़ के केले का केले का बिजनेस कर रहे हो, वो भी केले के वेस्ट का बिजनेस कर रहे हो।
जी।
अच्छा, ये क्या है, मतलब हम समझना चाहें रेशा ये बनता कैसे, इसका प्रोसेस कैसे, शुरुआत कैसे होती है इसकी?
इसका इसका प्रोसेस, सबसे पहला प्रोसेस खेत से पेड़ लाना, जो पेड़ का किसी काम का नहीं है वो कट के यहाँ आ जाता है खेत से। उसके बाद वो पेड़ जो है दो पार्ट में कटता है, क्योंकि वैशाली का जो पेड़ होता है वो एवरेज उसका लेंथ 10 से 12 फीट होता है, तो वो बहुत बड़ा होता है, तो इसीलिए उसको टू पार्ट में बांटा जाता है। उसके बाद उसको दो तरह से, या तो मैनुअली या तो मशीन से हम लोग निकालते हैं। मैनुअली प्रोसेस आप जो देख रहे हैं ये मैनुअल प्रोसेस हो गया,
अच्छा, हाँ, वो, वो जैसे वो 10 से 12 फीट का है तो 6-6 फीट का।
और एक लेडीज़ जी छः छः फीट का हो गया। अब उसमें एक एक लेयर जब तक कोर स्टेम तक पहुंच ना जाए निकाला जाता है
अच्छा, सबसे बीच वाले हिस्से में कोर स्टेम की बात कर रहे हो।
बीच वाले। अब और ये
एक एक और वो, वो कुछ वेस्ट निकालती जा रही है, वो बेकार है।
वो बेकार नहीं है, उसका आपको खाद बन जाता है, जो जैविक खाद कहा जाता है वो जैविक। यहाँ कुछ ये ज़ीरो वेस्टेज आपका फैक्ट्री है, यहाँ कुछ भी वेस्ट नहीं होता है। केला एक ऐसा चीज़ है जिसमें कुछ वेस्ट नहीं होगा, फल, पत्ता, पेड़, हर कुछ काम आएगा।
फल पत्ता पेड़ काम आएगा। अच्छा, इसको जब ये फाइनल प्रोडक्ट बनता है तो इसको कहते हैं बनाना फाइबर।
फाइबर, हाँ, बनाना फाइबर, जैसे सिंथेटिक फाइबर, कॉटन का फाइबर, वैसे ही ये बनाना फाइबर है।
फाइबर।
नेचुरल फाइबर्स हैं, तो नेचुरल फाइबर्स में बनाना, लोटस, ऑरेंज, जितने भी नेचुरल चीज़ हैं सबके फाइबर बनते हैं। यहाँ बनाना है तो यहाँ बनाना के बनते हैं, नागपुर जाइएगा तो वहाँ शायद आपको ऑरेंज के मिल जाए।
अच्छा, तो हम लोग जिस क्षेत्र में हैं यहाँ केले का व्यवसाय बहुत प्रसिद्ध है और यहाँ का चिनिया केला पूरे इलाके में मशहूर है और इसलिए यहाँ केले की खेती भी बहुत ज़्यादा होती है।
जी।
आप जब भी Hajipur आएंगे तो आपको गंगा किनारे में भी बहुत राघोपुर वाला जो विधानसभा इलाका है वहाँ पे केले की खेती बहुत ज़्यादा दिख जाती है। पर ये, ये बनाना फाइबर वाला, तो इसका डिमांड कहाँ पे है? बनाना फाइबर का क्या बन रहा है?
इसका देखिए, इसका डिमांड बहुत जगह है, जैसे कि आपको सैनिटरी पैड, कपड़ा, फाइल एंड फोल्डर, जितने भी आपको हैंडीक्राफ्ट के आइटम है जो सजाने के काम आते हैं, वो हर चीज़ में ये यूज़ होता है। बेसिकली जहाँ भी आप सिंथेटिक फाइबर यूज़ करते हैं उसको आप नेचुरल फाइबर से रिप्लेस कर सकते हैं।
नेचुरल फाइबर से रिप्लेस कर सकते हैं। आ, एक, एक बात बताइए, ये वाला मशीन किस काम के है?
ये वाला मशीन जैसे आपको मैंने बताया कि दो प्रोसेस है, एक तो मैनुअल, आपको मैनुअल नहीं तो आपको ये एक आपको हो गया मशीनरी प्रोसेस। अब इसमें आपका जो जो छः फीट का पेड़ है उसका चार पार्ट होगा, ये करके दिखाइए।
हम्म, अच्छा, ये और उसके बाद यहाँ से
ये आपका कटर का प्रोसेस हो गया, उसके बाद एक्सट्रैक्शन होता है और उसके बाद कॉम्बिंग होता है।
हाँ, अच्छा,
तो टोटल तीन प्रोसेस होते हैं इसमें, कटिंग, एक्सट्रैक्टिंग, कॉम्बिंग।
पहले कटिंग,
मतलब कि काट दिए, निकाल दिए, साफ कर दिए, आपका फाइनल प्रोडक्ट बन जाता है।
ये अच्छा इससे पर इसका परत दर परत तो हाथ से निकालना पड़ता होगा।
और लास्ट जो प्रोसेस है हैंड से आपको ज़रूरत पड़ेगा, पर ये है कि जैसे इसमें दो टु, दो टुकड़ा हो गया, अब ये तुरंत निकल जाएगा क्योंकि पूरा कट गया। अब ये आपको जो उसमें टाइम लग रहा है, यहाँ टाइम आपको नहीं लग रहा है। तो आप मेरे डिमांड पे है कि मुझे दोनों की ज़रूरत पड़ेगी या मैनुअल या मशीन, वो मेरे डिमांड पे है।
अच्छा जगत इसके बाद यहाँ से एक्सट्रैक्शन हो कटिंग के बाद।
कटिंग हो गया, अब आइएगा एक्सट्रैक्शन पे।
अच्छा।
अब जो एक एक लेयर हटा है वो सब एक्सट्रैक्ट होके बनाना फाइबर में कन्वर्ट होगा।
अच्छा।
वो लेयर का बनाना फाइबर होगा अभी, क्योंकि अभी तो पेड़ ही है वो, अभी फाइबर में कन्वर्ट नहीं हुआ है। अभी उसको फाइबर में कन्वर्ट किया जाएगा एक्सट्रैक्शन प्रोसेस से।
फाइबर में यहाँ पे इस वाली मशीन पे।
इस वाले मशीन में उसको एक्सट्रैक्ट किया जाता है, वो जो एक एक लेयर है उसको एक्सट्रैक्ट किया जाता है फाइबर में, फाइबर में एक्सट्रैक्ट किया।
इस वाले मशीन में क्या करते हैं उसको? अच्छा, एक मिनट हाँ अच्छा भाई साहब दिखाइए क्या अभी लग रहा है कि शाम होने का वक्त आ गया है तो लोग धीमे पड़ गए हैं अब।
नहीं, मेन है कि अभी अब ख़त्म है, डे का वर्क ख़त्म है, तो बस अब इसीलिए आपको
हाँ वही बोले। हाँ नहीं अच्छा एक बात बताओ दोस्त ये बाय प्रोडक्ट्स जैसे आते हैं तो इसका मतलब कि बाय प्रोडक्ट्स इसी मार्केट अच्छा मेरे यही है ये।
ये फाइबर का बना हुआ आपको फाइल एंड फोल्डर्स हैं, जो आप रबर या सिंथेट जो आप रबर या सिंथेटिक के फाइल्स लेते हैं मार्केट में, वो आप फेंकिएगा तो वो तो वेस्ट होगा, लैंड वेस्ट, ये डिकम्पोज हो जाएगा।
एक मिनट।
और ये यहीं का बना हुआ है, ये बाहर से नहीं बना हुआ है, ये हम लोग खुद बनवाए हैं।
तुम लोग खुद बनवाया?
ये ये देखिए, ये पेंटिंग्स हो गए, ये पेंटिंग्स भी पूरा जो आउटलाइन है आपका बनाना फाइबर का बना हुआ है, ये पूरा बनाना फाइबर का है, पूरा आउटलाइंस हैं।
अच्छा आउटलाइंस वाला जो है इसे।
और भी हैं जो मैंने कृषि विज्ञान केंद्र में दिया है, वहाँ जाइएगा तो आपको आ, क्या बोलते हैं, बहुत बड़े बड़े पेंटिंग्स दिखेंगे जो कि बनाना फाइबर से ही बने हुए हैं, जो कि मेरे ही दिए हुए हैं।
अच्छा कृषि विज्ञान केंद्र में बन
जी, कृषि विज्ञान केंद्र हरिहरपुर।
हरिहरपुर में।
जी
अच्छा और ये वाला प्रोडक्ट तुम बनाते हो या सिर्फ़ माल सप्लाई करते अच्छा ये कहाँ बनता है?
नहीं, ये हम बनाते हैं, ये पटना में हम लोग बनाते हैं।
अच्छा।
ये मतलब एंड प्रोडक्ट पटना में बना के फिर अभी तो फ़िलहाल गवर्नमेंट सप्लाई हो रहा है, धीरे धीरे जब मास प्रोडक्शन होगा तो पब्लिक के पास भी पहुंचेगा।
अच्छा फ़िलहाल सरकारी जगहों पे ये जाने लगा।
फ़िलहाल सरकारी जगहों पे, जैसे कि इस बार अभी केला महोत्सव हुआ पटना में, या जो भी केवीके में जितने फंक्शंस होते हैं तो सब में यही फाइल्स आपको जाते हैं।
अच्छा भाई साहब एक्सट्रैक्शन वाला प्रोसेस जरा दिखाना चाह रहे थे मशीन से। अच्छा हम्म। दिखाइए जरा कैसे एक्सट्रैक्शन क्या होता है इसमें?
दिखाई देखिए, अभी ये मशीन चालू होगा, कीजिए, चालू कीजिए। अब वो जो एक एक लेयर हटा है कोर स्टेम तक का, वो एक एक लेयर इसमें जाएगा और ये आपको अब फाइबर में कन्वर्ट हो गया। यही चीज़ आपको फाइबर में कन्वर्ट होते चला जाएगा।
नीचे जो वेस्ट गिर रहा है वो पल्प है, उसका आपको वर्मी कंपोस्ट बन जाएगा,
उसका वर्मी कंपोस्ट बन जाएगा, खाद बन जाएगा।
खाद बन जाएगा। और उस पल्प से लिक्विड निकलता है, जो कि क्या बोलते हैं, जो पेस्टिसाइड्स हम लोग छिड़कते हैं वो केमिकल्स वाले होते हैं, जिसमें ऑलरेडी पोटेशियम, न्यूट्रिएंट सब कुछ होते हैं। ये आप छिड़किएगा विदाउट केमिकल, उससे थ्री गुना ज़्यादा इफेक्ट देगा, जो कि हम लोग टेस्ट करवाए हुए हैं भागलपुर एग्रीकल्चर कॉलेज यूनिवर्सिटी से टेस्ट करवाए हुए हैं, टेस्टिंग करवाए हुए हैं।
अच्छा, चेक करवाया है उसकी टेस्टिंग करवाया। तो सरकार तो इसमें सरकार तो इसके आगे पीछे बहुत योगदान दे रही होगी, आगे बढ़ चढ़ के बोल रही होगी इसमें हिस्सा लो।
अभी तो अभी ये नई चीज़ है, तो अभी टेस्ट हुई है, अभी लोगों को पता चल रहा है। जब उनको फ़ायदा पता, जैसे वर्मी का शुरू में लोगों को नहीं पता था कि ये इतना फ़ायदा देता है, अभी मार्केट में हम लोग जितना वर्मी सप्लाई कर रहे हैं फ़ायदा दे रहा है, अब लोग इसी को खोज रहे हैं। तो धीरे धीरे लोगों को जैसे जैसे पता चलेगा वैसे वैसे डिमांड आपकी बढ़ेगी।
अब जैसे ये रेशा जैसा जैसा बन गया, अब इसको क्या करोगे?
जी, ये अब इस दो प्रोसेस है, रेशा दो तरह का होता है, एक कॉम्ड एक अनकॉम्ड। अनकॉम्ड आपको ये यहाँ से निकल के सूखने चला जाता है धूप में,
ये अनकॉम्ड है, मतलब इसका कंघा नहीं किया हुआ है।
इसका कंघा नहीं, ये साफ नहीं किया हुआ है, मतलब धो के आया हुआ है समझ लीजिए। जो नहा के हम लोग आते हैं तो बाल उलझा रहता है, बस उसी टाइप का है। तो ये अनकॉम्ड हो गया, वहाँ से डायरेक्ट यहाँ आ गया। अब इस ये ज़्यादातर डिमांड में ये जाता है हैंडीक्राफ्ट में, सैनिटरी पैड सब में। और दूसरी जो कॉम्ड होती है उसकी मशीन है, वो लास्ट वो हम लोग को मशीन में निकालना पड़ता है, उसके बाद वो टेक्सटाइल इंडस्ट्री में जाता है।
अच्छा, कॉम्ड वाला टेक्सटाइल इंडस्ट्री में। तो ये वाला जैसे हुआ, ये अभी हम लोगों ने कटिंग देखा, उसे एक्सट्रैक्शन देखा, तो एक्सट्रैक्शन के बाद तय होता है कि कॉम्ड निकालने का है।
एक्सट्रैक्शन कॉम्ड करना है कि अनकॉम्ड करना है, वो डिमांड पे डिपेंड करता है कि हमको क्या देना है।
और ये जो तुम्हारे पीठ पर इतना बड़ा पहाड़ है, ये वेस्ट है उसका।
ये पल्प है उसका, जिसका कि टोटल का आपको खाद बन जाएगा, आपको एक भी परसेंट कुछ दिखेगा नहीं।
खाद कैसे बनाओगे इसको? बगल वाले खेत में रखोगे?
हाँ खाद, हाँ चलिए ना, आपको बगल वाले खेत में उसके भी
अच्छा, बगल वाले चलेंगे चलेंगे, लेकिन पहले हम लोग जरा सा और समझते हैं। अच्छा, ये कितने दिन सूखने देते हो इसको?
दो घंटा, गर्मी में दो घंटा और ठंडा में आपको धूप पे डिपेंड करता है। इसको दो तीन दो इसको दो से तीन घंटा धूप में आप डालिए, हाँ काम हो जाता है, क्योंकि तुरंत सूख जाए, क्योंकि ये one of the top three fibres है जो स्ट्रेंथ में आपको सबसे ज़्यादा मजबूती आपको प्रोवाइड करेगा।
दो से तीन घंटा काम हो जाता है उसमें। बहुत मजबूत हो जाता है क्या इससे? इतना मजबूत है।
जी, ये सबसे ज़्यादा मजबूत फाइबर आपको नेचुरल में आपको ये मिलेगा।
अच्छा, ये सबसे मजबूत फाइबर है नेचुरल में।
हाँ
अरे यार, ये सारी जानकारियां मुझे नहीं थी कि ये बनाना फाइबर इसके का है।
जी, अब इसके बाद का थर्ड प्रोसेस आपको मैं दिखाता हूँ।
अब वहां से जो उन्होंने निकाला एक्सट्रैक्ट, और ये हाँ, कॉम्बिंग।
जी, अब जो अनकॉम्ड निकले, ये आपको कॉम्बिंग मशीन है।
अच्छा, ये कॉम्बिंग मशीन है, कंघा होगा इनका।
हाँ, ये ये कंघा हो गया। अब वो जो अनकॉम्ड है, अगर आपको कॉम्ड चाहिए तो अब इसमें जाएगा।
ये आपको साफ हो रहा है आपका फाइबर।
अच्छा। फाइबर साफ़ हो रहा है। और ये इसी तरह से हाथ में पकड़े रहेंगे एक किनारा और दूसरा किनारा साफ़
दूसरा किनारा साफ हो जाएगा, जब दूसरा हो जाएगा तो फिर पलट के ये किनारा साफ कर लेंगे।
पलट के। अच्छा और फिर इसको भी सूखने देना है।
फिर ये सूख जाएगा और ये आपको कॉम्ड में आपको इसकी आ, सफाई और उसकी सफाई में आपको आँख से ही पता चल जाएगा। अभी देखिए, ये देखिए
हम्म एकदम बारीक बारीक अलग अं, अंतर नज़र आने लगता है।
एकदम बारीक बारीक जी।
अच्छा इसमें कोई यूनिफॉर्मिटी नहीं है ज़रूरी नहीं है।
नहीं, यूनिफॉर्मिटी आई नेचुरल चीज़ों में यूनिफॉर्मिटी मैन मेड चीज़ों में ज़्यादा रहता है। नेचुरल चीज़ यूनिफॉर्म रहेंगे नहीं, आप कितना भी ट्राई कर लीजिए। और ये पेड़ से हैं तो आप यूनिफॉर्म कर सकते हैं, किन्हीं को तीन फीट का चाहिए फाइबर, किन्हीं को छः फीट का चाहिए, तो वो आप बना सकते हैं, पर यूनिफॉर्मिटी रहती नहीं है इसमें।
और ये जो इधर तुमने बाइफर्केशन कर रखा है बंटवारा कर रखा है कि इधर अनकॉम्ड यहाँ कॉम्ड।
हाँ नहीं, यहाँ कॉम्ड भी हैं। और ये जैसे शुरू सुबह में स्टार्ट हुई तो ये सुबह के सूख गई, धूप लग गया, अब इसे मैंने अंदर कर दिया तो ये अब सूख जाएंगी, ये सूख के आपको पैक हो जाएगा और आपको ऑर्डर जहाँ का है वहाँ चला जाएगा।
अच्छा। हाँ। अच्छा। ये अब जैसे हाँ। अच्छा ये सूखा
ये सूखा, इसका ऐसा बना दिया गया।
ऐसा बना दिया। मतलब जूट की रस्सियों जैसा लगता है।
हाँ, पटुआ जो कहा जाता है लोकल, देख के कोई वही कहेगा, पर वो है नहीं है।
हाँ। हाँ रस्सी जैसा ही लगता है। स्ट्रेंथ स्ट्रेंथ बहुत है।
इसका जो इसका जो हाँ, इसका जो सेलिंग शिप्स होते हैं उनकी जो एंकर्स होती है बाहर में, उसके रस्सी में बनाना फाइबर यूज़ करते हैं।
हाँ।
इंडिया में कम है, यूरोपियन कंट्री में बन, नेचुरल फाइबर बनाना फाइबर की बहुत डिमांड।
अच्छा ये भी विदेश की टेक्निक है नहीं?
नहीं, टेक्निक यहीं की है, यूज़ वो लोग ज़्यादा कर रहे हैं, हम लोग अब करना स्टार्ट कर दिए हैं।
हाँ। अच्छा अच्छा। ऐसे कैसे अब अब ये ये तुम्हारा जैसे ये तो मुझे लग रहा है अनकॉम्ड है।
ये अनकॉम्ड है,
ये तुम्हारा हैंडीक्राफ्ट वाले ले जाएँगे।
ये हैंडीक्राफ्ट, सैनिटरी पैड, कपड़ा, कुछ कुछ कपड़े वाले भी ले जाते हैं। जिनको फाइन टेक्सचर चाहिए होता है वो कॉम्ड ले जाते हैं।
फाइन टेक्सचरल कॉम्ड और ये माल तुमने बताया था किन किन जगहों पे जाता है तुम्हारा?
गुजरात, बंगाल, कर्नाटका, केरला, दिल्ली, यूपी, सभी सब जगह जा रहा है।
सब जगह जाता है बनाना फाइबर का।
बनाना फाइबर का ये सब जगह जा रहा है।
यार यहाँ तो बनाना फाइबर की बहुत खेती है बनाना की बहुत खेती है तो यहाँ तो बहुत सारे होंगे फैक्ट्री यहाँ पे।
कि नहीं, अभी वर्किंग में तो कोई नहीं है।
नहीं है वर्किंग में।
नहीं, मैं ही हूँ अभी वैशाली में वर्क।
पूरे ज़िले में।
जी, वर्किंग में मैं ही हूँ।
ये बड़ा स्ट्रेंज है। क्या सरकार की तरफ़ से इसमें कोई मदद नहीं है क्या?
सरकार के अभी तक तो मुझे सरकार की तरफ से वैसी कोई इसमें रुचि नहीं दिखी है। धीरे धीरे मैं भी अब मुझे देख के दिख जाए सरकार को रुचि तो अलग बात है, पर अभी तक वैसी कोई रुचि इसके तरफ अभी नहीं है।
कितने साल हो गए तुम्हें ये काम करते हुए?
तीन साल हो गए।
तीन साल हो गए।
अब कैसा मतलब विदेश की नौकरी छोड़कर यहाँ पर?
विदेश की बिजनेस है, किसी भी चीज़ में थोड़ा टाइम तो लगेगा ही, पर इतना है कि अब सब आपको जितना खर्चा है वो पूरा इसी से निकल रहा है और उसके अलावा एक्स्ट्रा हम लोग को मिल जा रहा है। ये चीज़ पे कंपनी आ गई है हमारी।
अच्छा तीन साल में ही।
अब जो हाँ, अब जो होगा यहाँ से ये ग्रोथ ही करेगा, अब यहाँ से ये डिक्लाइन नहीं करेगा। ये आपको पैक हो जा रहा है fibre.
पैक हो जाएगा। ये फिर अभी जैसे तुमको ये ऑर्डर आया हुआ होगा।
हाँ, ऑर्डर आया हुआ है तो ये पैक होके अभी डिस्पैच हो जाएगा।
ये किस कहाँ जा रहा है ये ऑर्डर?
ये आपको जा रहा है केरला सैनिटरी पैड के लिए।
केरला जा रहा है सैनिटरी पैड के लिए। हम्म बढ़िया यार। मुझे नहीं जानकारी थी इसके लिए मेरे मतलब पर थोड़ा बहुत देखा था इंटरनेट पे पर इतने पास से करीब से देखा बनाना फाइबर का ये इस्तेमाल। अच्छा फिर आओ ये तो हो गया बनाना फाइबर वाला तुमने बताया। ये कैसे इसको फिर वर्मी पोस्ट कंपोस्ट में कैसे कन्वर्ट करोगे?
ये पल्प है, ये टोटल जाता है वर्मी कंपोस्ट में कन्वर्ट होने के लिए। उसकी प्रोसेस मैं आपको आइए दिखाता हूँ। दो प्रोसेस है वर्मी कंपोस्ट का, एक ओपन बेड है, एक क्लोज्ड बेड है। आपको पहले मैं ओपन बेड दिखा देता हूँ कि ओपन बेड में मैं वर्मी कंपोस्ट कैसे बनाता हूँ। आप जो बोल रहे थे सब वेस्ट है, ये वेस्ट, यही वेस्ट अभी सब वर्मी कंपोस्ट में वो पल्प के साथ मिल के कन्वर्ट हो जाएगा। जितना आप देख रहे हैं ये सब कन्वर्ट हो जाएगा आपको वर्मी कंपोस्ट में।
इसको सूखने के लिए छोड़ दिया आपने।
इसको सूखने के लिए अभी मैंने छोड़ दिया है
कितने दिन छोड़ोगे इसी हाल में?
पंद्रह से बीस दिन।
जगत तुमने एक बात बताई कि तुमने इसके लिए सरकार से कोई मदद नहीं ली लेकिन फिर इस फैक्ट्री को सेटअप करने में कितना खर्चा आया?
इस फैक्ट्री को सेटअप करने में फिफ्टीन लाख प्लस खर्चा आया है, क्योंकि मास प्रोडक्शन जब तक नहीं होगा तो माल आपका रॉ मटेरियल सस्ता नहीं होगा और उसके लिए आपको एक लार्ज मशीन का सेट चाहिए। तो टोटल सब लेके फिफ्टीन लाख प्लस का इनिशियल कॉस्टिंग है। उसके बाद तो कॉस्टिंग आपका ज़रूरत के हिसाब से बढ़ता कम।
तो ये वाला जिस प्लॉट में तुमने फैक्ट्री लगाई है तुम्हारे अपना प्लॉट है किराए पे लिया?
नहीं, अपनी नहीं है, लीज पे है ये प्लॉट। जी, ये टोटल, हाँ टोटल तीन प्लॉट है, तीनों का around twelve thousand square feet area है और तीनों का आपको लीज पे है, तीनों का अपना कॉस्टिंग जाता है।
तो किराया अलग जाता है। तुम जो ले जा रहे हैं हम लोगों को जिस इलाके में जिस एरिया में वो
ये आपको वर्मी कंपोस्ट का एरिया। अभी ये आप जितने बेड देख रहे हैं अभी तुरंत खाली हुई हैं, अब वो जितने पल्प हैं वो इसमें ट्रांसफ़र होंगे और वो जो आप देख रहे हैं तीन चार पाँच बेड है, सब आपका वर्मी कंपोस्ट में कन्वर्ट हो जा रहा है। इसमें आपको पल्प के साथ थोड़ा सा गोबर मिलाया जाता है, इसीलिए कि जो केचुआ होता है उसको आदत पड़े कि हाँ ये मेरा खाना है, पता चल गया तो वो फिर पूरा खा के आपको वर्मी कंपोस्ट में कन्वर्ट कर देते हैं। देखिए आइए, देखिए वो पल्प था, वैसा पल्प आपको कन्वर्ट हो चुका है, पता भी चलेगा नहीं कि वो पल्प से ये वर्मी कंपोस्ट बना हुआ है।
एकदम नेचुरल।
एकदम नेचुरल है, बिना किसी <clears throat> केमिकल के। इसमें इतना न्यूट्रिएंट्स है, इतना पोटैश है कि आपको अराउंड थ्री टाइम्स ज़्यादा ये बेनिफिट ये भी देगा। और इसका भी टेस्ट कराया हुआ है, पोटेशियम में ये बहुत ज़्यादा रिच है, क्योंकि केला ही रिच होता है न्यूट्रिएंट में, तो उसका सब क्वालिटी इसमें भी आ जा रहा है। तो विदाउट केमिकल ये बहुत फ़ायदेमंद है। ये ओपन बेड सिस्टम आपका हो गया।
ओपन बेड सिस्टम हो गया तो केले के वेस्ट में भी केले की खूबियां हैं नहीं?
ये क्लोज्ड बेड सिस्टम है, मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ।
अच्छा एक बात बताओ, ये वर्मी कंपोस्ट का तो फिर तो हम लोग ऑर्गेनिक ऑर्गेनिक वाली बात करते हैं, बड़े शहरों में आजकल बहुत कल्चर चला हुआ है कि यार सब्जियां ऑर्गेनिक खाएंगे, खाद भी ऑर्गेनिक लगा होना चाहिए, सब्जियों को ऑर्गेनिकली डेवलप किया गया हो, मतलब पक, उगाया गया हो, तो उसमें इसी सब का इस्तेमाल होता है।
जी जी, हाँ हाँ, सही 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 बात। इसी यही सब चीज़ का विदाउट ऑर्गेनिक मतलब विदाउट केमिकल नेचुरल, तो ये एकदम नेचुरल है। इसी से आप ऑर्गेनिक फार्मिंग इसी सबसे होता है।
हम्म,
जितना आप वेजिटेबल्स देखिएगा सब इसी से ऑर्गेनिक फार्मिंग होती है।
चलो क्लोज्ड बेड वाला पे चलते हैं, ठीक है। अच्छा ये पूरा क्लोज्ड है,
ये पूरा क्लोज्ड बेड सिस्टम है। इसको आपको बेड के साथ मतलब जो आप पिट बनाते हैं, मैंने पिट ना बना के थोड़ा अलग रास्ता चुना है और इसमें मैंने पूरा आपको एक क्लोज्ड बेड सिस्टम के तहत ये बनाया है, जिसमें कि देखिए वही वही पल्प है जो आपका ये कीड़ा केचुआ खाते हैं, पल्प के साथ गोबर मिला हुआ है और ये नेचुरल में पूरा कन्वर्ट हो गया।
हम्म, बढ़िया यार, बहुत बढ़िया।
एक तरह मतलब जीरो वेस्टेज इसी को कहते हैं। आप जो वो पल्प है उससे लिक्विड निकलता है, वो लिक्विड आप एज अ फर्टिलाइजर उसको भी स्टोर करते हैं, उसको भी स्टोर करके उसका प्रोसेस होता है, फिल्ट्रेशन कंडेंसेशन सब करके फिर वो नेचुरली तरीका से हम सप्लाई कर देते हैं।
तो, तो उसको भी तुम स्टोर करते हो या नहीं? उसको भी स्टोर करते हो?
वो एज अ फर्टिलाइज़र यूज़ होता है, बहुत अच्छा रिजल्ट वो भी देता है।
ये मतलब एक बात बताओ, अब थोड़ा सा तुम्हारे बिजनेस का, तुम्हारे व्यवसाय का बिजनेस समझते हैं, पैसा वाला मॉडल, ठीक है।
ठीक है भाई
हम लोग दो तीन चीज अभी तक देखे, ठीक है। एक है कि अनकॉम्ड फाइबर दे रहे हो, एक कॉम्ड फाइबर दे रहे हो, एक वर्मी कंपोस्ट का काम कर रहे हो।
जी।
पहले ये तो बता दो कि इस वर्मी कंपोस्ट और ओपन बेड वाले और क्लोज बेड वाले में क्या फ़र्क होता है? रेट का फ़र्क है या कुछ?
नहीं, रेट का नहीं फ़र्क है, वो सिर्फ मेकिंग का फ़र्क है। वो थोड़ा ज़्यादा जल्दी बनता है वहाँ पर, उसका थोड़ा ये क्वांटिटी कम होता है। जैसे इसमें हम ज़्यादा क्वांटिटी प्रोडक्शन कर सकते हैं, उसमें प्रोडक्शन का क्वांटिटी कम हो जाता है बस। और वो थोड़ा ये अगर 45 डेज़ लेगा तो वो आपको 30 डेज़ लेगा।
अच्छा, पंद्रह दिन का फ़र्क है, मतलब एक से डेढ़ गुने का फ़र्क आ जाता है दोनों में। अब ये बताओ कि इसको क्या करते हो, ये वाला वर्मी कंपोस्ट ये तो तुम खुद ही सेल करते होगे?
हाँ, हम खुद ही सेल करते हैं। अभी जितने नर्सरीज़ या लोकल फार्मर्स हैं खुद आके पहले तो मुझे जाना पड़ता था, जब उन्हें फ़ायदा दिख गया तब मुझे नहीं जाना पड़ता। अभी इतना डिमांड है कि मैं पूरा नहीं कर पा रहा हूँ।
ये पैकेट कितने का बेचते हो? कितने किलो का पैकेट?
ये एक किलो का, पाँच किलो का और तीस किलो का पैकेट होता है। एक किलो का पैकेट आपको फिफ्टी रुपीज़ तक का आता है, पाँच किलो का पैकेट अराउंड हंड्रेड आता है और थर्टी के जी का पैकेट थ्री फिफ्टी का आता है।
थर्टी के जी का पैकेट थ्री फिफ्टी।
का।
किसान वगैरह तीस किलो वाला पैकेट ले जाते
हाँ, किसान लोग को तो बड़ा पैकेट चाहिए, नर्सरी लोग वाले एक किलो और पाँच किलो।
घर वर में भी कई लोग गार्डन लगाते हैं तो सबको एक किलो तो ये वाला, ये बिज़नेस तुम खुद हैंडल करते हो।
जी। जी। हाँ, पूरा।
तो इसमें रॉ मटेरियल वाला नहीं है, ये फिनिश प्रोडक्ट तुम सप्लाई कर
हाँ, ये रॉ मटेरियल तो मेरे पास ही है ऑलरेडी, तो बस उसका मैं कन्वर्ट कर दे रहा हूँ, वेस्टेज नहीं होने दे रहा हूँ और कोई बात।
जगत अब मेरे मन में चार पाँच सवाल हैं। एक, यार विदेश की नौकरी करके इंजीनियरिंग की एमबीए किया, नॉर्मल किसी से बात करो तो वो बिहार वापस लौटता नहीं है। ऊपर से तुम बता रहे हो कि तुमको बाहर नौकरी लगी हुई थी, तंजानिया और दुबई से ऑफ़र था, वो एमबीए वाला ना ऑफ़र था, वो सब छोड़ के यहाँ कैसे आ गए?
देखिए, बात है कि किसान फैमिली से बिलोंग करता हूँ, तो शुरू से मन था कि कुछ अपने स्टेट के लिए, अपने लोगों के लिए कर सकूँ। तो पढ़ाई लिखाई में तो वो कहीं रह गया था पीछे, पर अब जब मौका मिला, मुझे एक अपॉर्चुनिटी दिखी और दूसरों के लिए बारह घंटा मेहनत करने से अच्छा है कि अपने लोगों के लिए अपने बीच रह के मेहनत करूँ, वो मुझे ज़्यादा अच्छा लगा, इसीलिए मैं लौट आया अपने लोगों के बीच।
लौट आया, लौट आया। इसके पीछे ये आइडिया आया कहाँ से? बनाना फाइबर वाला आइडिया मिला कहाँ से कि ये करके देखते हैं कुछ अलग है?
जब जॉब छोड़ के मैंने, हम लोगों ने, हम लोग तीनों दोस्तों ने डिसाइड किया कि कुछ स्टार्टअप किया जाए, तो आइडियाज़ तो बहुत ब्रेनस्टॉर्म किया गया कि ये आइडिया वो आइडिया, पर ऐसा कुछ मिल नहीं रहा था। फिर बहुत रिसर्च करने के बाद बनाना फाइबर का पता चला, तो उस पर रिसर्च हम लोगों ने शुरू किया। रिसर्च किया तो ये तो पता था बनाना हब है ये Hajipur, तब उसमें आगे कैसे बढ़ा जाए, तो रिसर्च करते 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 हम लोग के वी के वैशाली पहुँचे। वहाँ सुनीता कुशवाहा मैम है, उन्हें जब अपना विज़न बताया तो वो बहुत खुश हुई। उन्होंने उस समय पूरी हेल्प की हमारी, टेक्निकल से लेके फाइबर से लेके हर चीज़ में। उसके बाद हम लोगों ने आठ महीना लगभग रिसर्च किया पूरा कि कैसे कहाँ जाएगा, क्या बनेगा, आगे कैसे इसका ग्रोथ हो सकता है। उसके बाद हम लोगों ने इसको स्टार्ट किया।
कितने लोग टोटल यहाँ काम करते हैं तुम तुम्हारे तुम, तुम तीन दोस्तों के अलावा?
हम तीन दोस्तों के अलावा यहाँ
पर बाकी दो दोस्त हैं कहाँ अभी?
एक बाहर फील्ड में निकला हुआ है, दोनों मतलब बाहर फील्ड ही में निकले हुए हैं आप ये। हाँ, बिजनेस बढ़ाने के लिए फील्ड में निकले हुए हैं।
बिज़नेस बढ़ाने के काम में। हाँ, ये तो कितने लोग टोटल यहाँ काम करते हैं?
टोटल अंदर पंद्रह लोग काम करते हैं और बाहर जो पेड़ आता है तो वो भी एक इनकम ही है वो लोग का, तो वो भी पंद्रह लोग हैं। तो अंदर बाहर मिला के आपको थर्टी मान के थर्टी जी, तीस लोगों का।
तीस लोगों का रोज़गार है इसमें। कितना तुम एक महीने में तुम्हारी जो जितना बड़ा स्ट्रक्चर है, इंफ्रास्ट्रक्चर जिसमें इसमें एक महीने में कितना डिलीवरी कर लेते हो, कितना फाइबर डिलीवर कर सकते
अराउंड अभी के कैपेसिटी के हिसाब से चार से पाँच टन के बीच में हम कर सकते हैं, जिसको कि अभी हम अब बढ़ा ही रहे हैं धीरे धीरे इंक्रीज, क्योंकि अब मैंने एक और चीज़ स्टार्ट किया, वो जो आप एक्सट्रैक्शन मशीन देख रहे हैं वो भी मैं खुद बना रहा हूँ, ताकि सिर्फ मुझे नहीं, अगर किन्हीं और को भी शुरू करने का ज़रूरत हो रहा तो बाहर ना जाना पड़े बिहार के, यहीं उन्हें सब चीज़ मिल जाए।
हो? बिजनेस में से तरह तरह जगह से पैसा निकालना सीख रहे हो।
जी, पैसा भी निकालना सीख रहे हैं और लोगों को सहूलियत भी दे रहे हैं, क्योंकि जो दिक्कत मुझे हुई वो और किसी को ना हो तो वो ज़्यादा इंकरेज होंगे ये बिज़नेस स्टार्ट करने के लिए।
अच्छा, ये बात, ये तो सारी बात हुई कि तुम ये क्या क्या कर रहे हो दोस्त। अब मेरे मन में ये सवाल है कि कितने फ़ायदे का बिजनेस है ये, कितने का, मतलब अभी कितना टर्नओवर है?
टर्नओवर इस साल का फिफ्टी लैक्स है, जो कि नेक्स्ट ईयर ये आपको डबल हो जाएगा, क्योंकि अब ये सिर्फ ग्रोथ हो रहा है यहाँ से और यहाँ से डिक्लाइन नहीं करेगा। ऑर्डर्स अबेंडेंस में है, ऐसा नहीं है कि ऑर्डर्स की अभी कमी है। और इस ये एक ऐसा बिजनेस है कि जिसमें आपको थोड़ा पेशेंस रखना पड़ता है, क्योंकि इसमें टन में आपको ऑर्डर आएगा, दो किलो पाँच किलो का नहीं, तो वो टन प्रोड्यूस करने के लिए आपको कुछ टाइम चाहिए, तो वो आपको पेशेंस रखना पड़ेगा, पर आपको ऑर्डर इसमें ज़रूर आएंगे।
तो इसमें तो फिर तुम्हें तो बड़ी फैक्ट्री सेटअप करनी पड़ेगी उसके लिए।
हाँ, धीरे धीरे, इसीलिए मैंने मशीन खोला, अकेले मैं कर भी नहीं, क्योंकि आप ज़्यादा दूर से केला पेड़ नहीं ला सकते हैं, आपको हर पंद्रह किलोमीटर पे एक फैक्ट्री चाहिए। तो अगर कुछ लोग खोल लें, मेरा साथ दे दें तो अच्छा है, नहीं तो फिर मैं तो हूँ ही, आगे खोलूँगा ही।
फिफ्टी लाख टर्नओवर, अभी छः तीन से चार टन का सप्लाई, चार टन की सप्लाई महीने में कर लेते हो। विदेश की नौकरी छोड़ दी, यहाँ अपना बिजनेस करने लगा, वो भी एक बाई मतलब वेस्ट प्रोडक्ट से ही पैसा।
वेस्ट प्रोडक्ट से टोटल वो जो चार टन फाइबर, अराउंड छः से सात टन आपको वर्मी कंपोस्ट, तो ये वो फिर आपको एक टन के लगभग लिक्विड भी अगर वैसा डिमांड आता है तो चला जाता है।
हाँ, वो तो मैं भूल ही गया। केले का कुछ हिस्सा बचा है जो नहीं निचोड़ के यूज कर रहे हो तुम?
फ़िलहाल नहीं कर रहे हैं, पर उसका भी आइडिया जो कोर स्टेम है उसका मेडिसिनल यूज़ बहुत अच्छा है, और उसकी आप जाइए आसाम गुवाहाटी, उसकी सब्जी भी बनती है। तो फ़िलहाल अभी उस पर मैंने फोकस नहीं किया, पर कुछ दिन बाद वो भी फोकस, तो कुछ नहीं बचेगा, सिर्फ ज़मीन खाली बचेगा केला वाला, और कुछ नहीं बचेगा।
बढ़िया है, तुम बिजनेस बाहर नहीं गए, अच्छा काम कर रहे हो यहाँ बिजनेस में, अच्छा काम कर रहे हो, बढ़िया, अच्छा लगता है इस तरह की कहानियाँ सुन के। यही बात है कि ऐसा नहीं है कि चुनाव दौरे पे जब आप निकलते हैं तो सारी कहानियाँ दुख की या गम की होती है, कुछ कहानियाँ उम्मीदों की भी होती है। ऐसी एक कहानी है, तीन दोस्त हैं, अभी दो दोस्त मिले नहीं, पर जगत कल्याण ने अपने नाम के हिसाब से जगत का कल्याण करने वाला ही काम कर रहे हैं। मतलब देखा जाए तो इकोलॉजिकल बैलेंस के लिए बहुत अच्छा काम है ये कि आप एक ऐसे प्रोडक्ट से जो नेचुरल है और नेचुरल फाइबर क्रिएट कर रहे हैं, जिसका इस्तेमाल कई राज्यों में हो रहा है। फिलहाल बिहार में भी बताया इन्होंने कि हैंडीक्राफ्ट में ज़्यादा इस्तेमाल है यहाँ पर हो रहा है।
तो ये कहानी है कि केले सिर्फ खाने के फ़ायदे नहीं आ रहा है, केले के पेड़ से बहुत कुछ बना के बिजनेस किया जा सकता है। इस रिपोर्ट में हमारा साथ दिया Amit Awasthi ने। हम Sandeep Kumar Sinha, देखते रहिए The Lallantop.